दोस्तों, आप सभी को N S E I T exams exams पे user id password कैसे बनाते हैं, क्रिएट न्यू अकाउंट आप कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे। आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए, हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के यहाँ शेयर जरूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्रिएट न्यू अकाउंट्स पे क्लिक करना है। दोस्तों, मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा क्या क्या करना है, आप ध्यान से इस वीडियो को देख लेंगे। चलिए मैं यहाँ पर सीधे क्रिएट न्यू अकाउंट्स पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों, अब हमारे पास क्रिएट न्यू अकाउंट्स करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग होम और सिंपल सर्टिफिकेट एग्जांपल है, सेंटर है और how to apply है और new user sign up form, यहाँ पर ये फॉर्म है। Upload XML file, choose a file और अपलोड और यहाँ पर share code और एक्सपर्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे अप्लाई कर देंगे दोस्तों। तो ये कैसे होगा, कैसे आपको करना होगा, xml file कहाँ से आएगी, मैं आप सभी को यहाँ पर ज़रूर बताऊंगा। share code क्या होता है इसके बारे में भी संपूर्ण जानकारी दूंगा दोस्तों। बहुत सारे हमारे यहाँ पे स्टूडेंट हैं, जो भी व्यूअर्स हैं, जो भी Aadhaar का यहाँ पे काम लेना चाहते हैं, Aadhaar पे आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं और करेक्शन के लिए, उन लोगों के मन में कन्फ्यूजन है दोस्तों। मैं यहाँ पे आप सबको जानकारी हिंदी में बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। किसी प्रकार की सहायता के लिए आप मैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। हम आपकी सहायता के लिए दोस्तों ट्वेंटी फोर गुणा सेवन डेज़ ऑनलाइन रहेंगे दोस्तों। चलिए मैं सीधे आप सभी को दिखाता हूँ यहाँ पे xml file क्या होता है, share code क्या होता है। सीधे मैं आप सभी को उसके ऊपर बात कर लेता हूँ दोस्तों। हम चले जाते हैं सीधे Aadhaar की वेबसाइट पर, ठीक है। Aadhaar की वेबसाइट पर जाके मैं आप सभी को दिखा देता हूँ वहाँ पे। दोस्तों, हम आ चुके हैं Aadhaar की ऑफिशियल वेबसाइट पे और देख सकते हैं ऑफलाइन केवाईसी जैसी मैंने लिखा है यहाँ पे Aadhaar आया, सर्विसेज में आया Aadhaar offline KYC beta, Aadhaar offline KYC पे देख सकते हैं Aadhaar प्रॉब्लम केवाईसी के लिए यहाँ पर आ चुका है। और documents will we can use any Aadhaar holders offline verification of identify, यहाँ पर आप सभी को देखने को मिल गया। उससे पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताता हूँ, नंबर एक, आपके Aadhaar में, आपके Aadhaar में मोबाइल नंबर लगा होना ज़रूरी है और दूसरा आपके Aadhaar में ईमेल आईडी भी लगा बहुत ज़रूरी है दोस्तों। आगे जाके आप सभी को ये काम ज़रूर आएगा, ठीक है। और दोस्तों अगर आपके Aadhaar कार्ड है, मोबाइल नंबर ईमेल आईडी नहीं लगा है तो दोस्तों आप ये काम नहीं कर सकते हैं। आप सबसे पहले अपने Aadhaar कार्ड में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लगवाएं दोस्तों, तभी आपका ये काम कर पाएगा दोस्तों ऑफलाइन केवाईसी, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा नीचे ले चलता हूँ आप सभी को। जो आपका यहाँ पर Aadhaar नंबर है वो डाल देंगे, अगर आपके पास वी आई आई डी है वो डाल देंगे और नीचे आप सभी यहाँ पे ये कैप्चर कोड एंटर कर लेंगे जो यहाँ पर आया, सेंड ओटीपी करेंगे। सेंड ओटीपी करने के बाद दोस्तों आपकी एक xml file यहाँ पे जो है डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। मैं यहाँ पर लिखा भी होगा जिप फाइल, ये जिप फाइल डाउनलोड हो जाएगी और डाउनलोड होने के बाद उसमें आप लोग जब डाउनलोड करेंगे उसमें एक कोड मांगेगा, तो कोड आप कुछ भी दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपने 2000 कोड दे दिया, ठीक है। ये कोड को आप याद कर लेंगे। जैसे आप डाउनलोड करते हैं 2000 डाउनलोड के बाद जैसे सेव मांगेगा वो डेस्कटॉप में आप उसे सेव कर लेंगे, 2000 की जिप फाइल आ जाएगी, ठीक है।
उस जिप फाइल को आप लोग, ठीक है, यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे और आपके डेस्कटॉप में आ जाएगा। और डेस्कटॉप में आने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर चले जाएंगे दोबारा से, जो मैंने आप सभी को बताया था, ठीक है, कहाँ पे Aadhaar वाली वेबसाइट, सॉरी यहाँ पे एग्ज़ाम वाली वेबसाइट पे एनएससी की, ठीक है, वहाँ इस वाली वेबसाइट में आ जाएंगे और यहाँ पर वो xml file जो जिप फाइल है उसे अपलोड कर लेंगे। अपलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे चूज करेंगे और अपलोड पे क्लिक कर देंगे। अपलोड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों उसके बाद यहाँ पर उस share code को डालेंगे आप लोग जो आपने वहाँ 2000 डाला था, ठीक है। उस 2000 को यहाँ डालने के बाद एक्सपर्ट पे क्लिक करेंगे और आपका सक्सेसफुली यहाँ पे ऑफलाइन केवाईसी सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों आपका, और ऑफलाइन केवाईसी हो जाएगा। तो उसके बाद आप सभी को यहाँ पे आपके मोबाइल फ़ोन पे कोड आएगा 4 अंकों का, उस कोड को वहाँ डालेंगे और न्यू अकाउंट्स क्रिएट करने के लिए आएगा आपको वो यहाँ पर अपना Aadhaar पे एक आप लोगों को Aadhaar का एक यू ए एन और ट्रिपल फोर ए जी जो भी आपका आईडी है ये मिल जाएगा और नीचे पासवर्ड मिल जाएगा। वो पासवर्ड में आप लोग वही वहीं पर आपको मोबाइल फ़ोन में मैसेज आएगा या ईमेल आ जाएगा, ठीक है, दोनों में से कहीं भी आ सकता है। उसको डालने के बाद आप लोग साइन इन करेंगे दोस्तों बाहर से। साइन इन करने के बाद आप वहाँ पर अपना नया पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, पासवर्ड पासवर्ड चेंज कर सकते हैं इजीली। मैंने पहले एक वीडियो बना के रखी है इसका पासवर्ड कैसे चेंज करे करके आप लोग वहाँ पर जाके देख सकते हैं, ठीक है। और चेंज करने के बाद सक्सेसफुली आपका हो जाएगा। बाकी आपको मैंने पहले से वीडियो बना के एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करें और कैसे अप्लाई करें, कैसे फ़ीस काटें, जो भी है पूरी जानकारी मैंने वहाँ पर दी है और भी वीडियोज़ में आप उन्हें देख सकते हैं। किसी प्रकार के हेल्प एंड सहायता के लिए दोस्तों आप बिना टेंशन के आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम आपकी सहायता जरूर करेंगे दोस्तों। हंड्रेड परसेंट आपकी सहायता के लिए हम दोस्तों यहाँ बैठे हुए हैं। आप लोग बस एक कमेंट का इंतजार है आप सभी का। कुछ भी हो, कोई भी दिक्कत है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर दें। मिलते हैं जल्दी नई वीडियो नई टॉपिक के साथ। आज का मेरा यही टॉपिक था, share code क्या होता है और xml file कहाँ से आती है, कैसे आता है, ठीक है। तो thank you all friends, bye bye and take care.